हम नाशनल लेवल के लिए आज कर रहे हैं आपको गैरंटीज दी थी उन्हें हमने कॉंग्रेस पार्टी की गैरंटीज जरूर कहा था मगर सच मुच में वो आपकी गैरंटीज थी आपकी अवाज थी में विकड़ चेपिन अपड़ू आधी कॉंग्रेस पार्टी गैरंटीज थी आधी मी गैरंटीज थी मी गैरंटीज थी जब हमने 500 रुपए सिलिंडर की बात की थी 200 युनिट मुफ्त बिजली की बात की थी ग्रेह लक्ष्मी की बात की थी फ्री बस ट्रविल की बात की थी तो वो हमने आपकी अवाज सुनकर गैरंटीज निकाली थी 500 रुपएलो गैस सिलिर रहे ना रेंड़ंदल युनिटल वरको उचित विद्ध्य थे ना आटीसी बसल लो माईललकी उचित प्रायना वे ना गुर्य लक्ष्मी लो उचितंगा इल्लु गट्रवे ना मी गोंतुनी इक निंची विरिपिंचन जरीगिंदी अधि अमलुचेशन विच्चेंगुडा मिक मनव जेस्त तुरानू और आज तेलंगाना के सब लोग जानते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी ने जो वायदे किये थे उन वायदों को कॉंग्रेस पार्टी पूरा कर रही है हिंदुस्तान में 40 साल से सबसे ज़ादा बेरोजगारी है मगर तेलंगाना में तेलंगाना की सरकार ने 30,000 लोगों को सरकारी नौकरी दी है और कुछी समय में 50,000 और लोगों को सरकारी नौकरी मिलने जा रही है मत्तम बारत देशम लो निरुद्योंगे समस्य चाला तीवरंगा हुना ये समय उनलो मन तेलंगाना प्रभुत्तों मुपई वेला उद्योगालू अलड़ी इचिंदी तो जैसा हमने तेलंगाना के साथ किया वैसा ही हमने अपने मैनिफेस्टों के साथ किया ये विदंगा इते तेलंगाना लो मात इिचिने दिलंबेट कुनमों अदे विदंगा जाती असताई मैनिफेस्टों लो गुडा दिलंबेटीकों पोत ने पीने मनայचि असनरू ये जो मैनिफेस्टों है कि ये हिंदुस्तान की जनता की आवास है ये कॉंग्रेस पार्टी की अवाज नहीं है आपके दिल में जो था लाकों लोगों के दिल में जो था उसे कॉंग्रेस पार्टी ने सुना और उसे हमने मैनिफेस्टों में डाला ये मैनिफेस्टों के वलों कॉंग्रेस पार्टी ये मैनिफेस्टों का दू बारत देश्यमु फ्रजलियों का कोरिक मेरकों ये मैनिफेस्टों तैर जेड़न जरीकिंदी मी मनसलों न माटा ये मैनिफेस्टों लो प्रतिम पहुझे जिनमू मैनिफेस्टों की आत्मा जो है वो पाँच गैरंटीज की है ये मैनिफेस्टों लो आई वो गैरंटी लो ये मैनिफेस्टों का आत्म लाँटी वह अपिने माना जेस्ट नानू सबसे पहले पेरोजगारी के लिए हिंदुस्तान के युवाओं के लिए साल में एक लाख रुपे की सैलरी वाली नौकरी हर युवा को मिलेगी भारत देशन लो निरुद्योगल अंदर की अथित्वरलो भारत देशन लो निरुद्योगल अंदर की लक्ष रुपाईल जीतन तो लक्षरूपा जीतन तो उद्ध्योंग में पीछे बहुत नामों तो हमने एक अप्रेंटिशिप का कानून बनाया है में मों अप्रेंटिशिप अंटे ट्रेनिंगों मरी ट्रेनिंग इसे कारक्रम गुड़ा मदल बेड़त नामों इसमें हिंदुस्तान के हर युवा को जैसे हम मन्रेगा में रोजगार की गैरंटी देते हैं वैसे हिंदुस्तान के हर युवा को एक साल की अप्रेंटिशिप की गैरंटी मिलेगी ये पबलिक सेक्टर में होगी, प्राइवेट सेक्टर में होगी, हेल्थ केर सेक्टर में होगी, एजुकेशन सेक्टर में होगी, सेक्टर में हम हिंदुस्तान के युवाओं को एक साल की अप्रेंटिशिप एक लाख रुपै की देंगे, भारत देशन लो उन्न निरुद्यों के युवत अंदर की, उकर लक्षरुपल जीतन तो, उकर समस्रों ट्रेनिंग हो अप्रेंटिशिप हो, प्रभुत्व रगे समस लो, विद्या रंगें लो, आरोगी रंगें लो, तब पन सरिगा कलपींच बोतुना जेपिने माटिस तुनानू, और ये युवाओं के लिए, हमने सिर्फ एक बात रखी है, तो कि भाशन के ले इतना टाइम नहीं है, तो जो सब कुछ हम कर रहे हैं, वो मैं बोल नहीं र लख रहा हूं, मगर अगर आप मैनिफेस्टों में देखेंगे, तो युवाओं के लिए, अनेक और वाइदे हमारे मैनिफेस्टों में है, आप जानते हो, कि हिंदुस्तान की महिलाएं, हमारे भविष्चे की देखबाल करती है, बारत देशन लो महिला लो, मना भविष्चे तो जुस कुटरा जैपी, ने मना ये सुनानू, और जो महिलाएं, जॉब करती हैं, वो दो जॉब्स करती हैं, मैं उद्योगार जैसे महिलाएं, रोंड उद्योगार जैसे तो जैसे ने मना ये सुनानू, एक ओफिस में जाकर, या मजदूरी करकर, और दूसरी घर में, जो वो अपने बच्चों की और परिवार की रक्षा करती हैं, उनके लिए काम करती हैं, महिललू, लेबर गा, फुलाल लो, आफिस लो पंजेस्तू, इंटिरुगुडा मतवू, छूस कुंटारू, रोंड उद्योगार जैस्तुनान जैपी, ने बाविस्तुनानू, और हिंदूस्तान में, मोधी सरकार के आने के बाद, करोणों लोग फिर से गरीबी में घुज गए हैं, बारत देशन लोग, नरेंद्र मोधी प्रभु तोच्चित रहाता, चाला बंदी, मल्ली, निरुपेद, लाई पोयारू, इसलिए, हम एक नारी न्याय कानून लाएंगे, अंदू कोश में, नारी न्याय अंटे महिला लगू न्यायों मैं थिसकराब होत्त नमू, नारी न्याय हिंदूस्तान के हर गरीब परिवार की एक महिला के बैंक अकाउंट में, साल में एक लाख रुपेय डालेगी, ये क्रांतिकारी कदम है, इससे पूरे देश का चहरा बदल जाएगा, आप सोचिए, हिंदूस्तान के सबसे गरीब परिवारों को, कम से कम, एक लाख रुपिया, सीधा बैंक अकाउंट में, कॉंग्रेस पार्टी की सरकार देने जा रही है, आलो चल जेंडी, निरुपेय दा कुटुम्बा लकी, राबो ये कॉंग्रेस प्रभुत्तों, प्रती कुटुम्बा ने की, प्रती समझ रहूं, लक्ष रुपा लिवा बोतन जेपी, ने मना यसना नूं, इसका मतलब, हिंदुस्तान में कोई भी ऐसा परिवार नहीं होगा, जिसकी आमधनी एक लाख रुपेय प्रती साल नहीं होगी, अन्टे मत्तम भारत देशम लो, उक्क कुटुम्बारी गुडा, आदायों, समझ रहूं, लक्ष रुपा लकंटे तक्वा उंडबो दों जेपी, ने मना जेसना नूं, किसरा वाइदा, किसान न्याय, मुडो हामी, रही तुल अकिन न्याय हो, आप जानते हो, कि आज हिंदुस्तान में, रोज, हजारों किसान आतम हत्या करते हैं, इस देश में, रोज, तीस किसान आतम हत्या करते हैं, नरेंद्र मोदी ने हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों का, सोला लाख करोर रुपिया करजा माफ किया है, मगर किसानों का एक रुपिया करजा माफ नहीं किया, इसलिए, किसान न्याय के माधियम से, हम किसानों का करजा माफ करेंगे, और लीगल MSP की गैरंटी देंगे, हिंदुस्तान के किसानों को, उनके प्रोड़क्स के लिए, उनके प्रोड्यूस के लिए, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, कानूनी मिनिममम सपोर्ट प्राइस मिलेगी, और स्वामी नातन फॉर्मिला के मुताबिक मिलेगी, मज़ूरों के लिए, हिंदुस्तान में, हम मिनिममम वेज लाएंगे, कार में को लगी, खूली लगी,